Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं top 100 GK और जीएस के क्वेश्चन आंसर। और देखिए ये पार्ट सेकंड है दोस्तों इस सीरीज़ का, तो आप इस सीरीज़ का पहला पार्ट जो अपलोड हो चुका है उसको भी देख सकते हैं। इस वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर जरूर करिएगा। और देखिए दोस्तों अनअकैडमी पर अगर आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है कंप्लीट तैयारी करने के लिए, तो कोड आपको याद रखना है S T U D Y one zero without any space. ये स्टडी टेन कोड अप्लाई करना है। ssc से लेके यूपीएससी तक के सभी एग्जाम्स के लिए यही कोड आपको अप्लाई करना है और सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लेना है। और एक और इम्पोर्टेंट बात दोस्तों, देखिए अनअकैडमी पर दो स्पेशल क्लासेस हो रही है मेरी, एक तो दिन में ढाई बजे और एक रात के ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं, दोनों ही क्लासेस को आप ज्वाइन कर लिया करें, फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये ssc कैटेगरी में क्लास होती है और रात के ग्यारह बजे वाली क्लास को बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि इसमें होता है जीके का नाइट क्विज जो कि सभी एग्जाम के लिए होता है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप इसको जरूर ज्वाइन करिएगा और ये ढाई बजे वाली क्लास भी जरूर ज्वाइन करिएगा। इसमें भी आपको कोड स्टडी टेन ही अप्लाई करना है। अगर आप पहली बार जाते हैं अनलॉक करने के लिए तो स्टडी टेन कोड अप्लाई करिएगा और आप फ्री में ही क्लास देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से देश की तटरेखा सबसे लंबी है? और देखिए इस पूरे लाइव टेस्ट में आपको जितने भी क्वेश्चंस आते होंगे नीचे कमेंट बॉक्स में बताते रहना, आपकी भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस होगी और आप लास्ट में ये भी देख पाएंगे कि इस पूरे लाइव टेस्ट में आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं। और लाइक करना तो भूलिएगा मत। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, आ, बिल्कुल सही है, Canada is the right answer, ये आपको याद रखना है। चलिए दूसरा क्वेश्चन आ रहा है, निम्न में से किसे साइबेरिया का मोती कहा जाता है? ध्यान से देखिएगा, इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा बेकाल झील को दोस्तों क्या बोला जाता है? साइबेरिया का मोती कहा जाता है। ऑलराइट, ये आपका दूसरा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मछली उत्पादन किस क्रांति से संबंधित है? आप सभी को पता होगा, the revolution of fish production is called, बिल्कुल सही आंसर क्या है, ब्लू रिवॉल्यूशन, नीली क्रांति से संबंधित है, ठीक है ना, फिश प्रोडक्शन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सिक्किम राज्य को किस संविधान संशोधन के बाद राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट। और ये कब हुआ था? ये हुआ था बाईस अप्रैल उन्नीस सौ पिचहत्तर में। कब हुआ था दोस्तों? बाईस अप्रैल 1975 को। ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। और जो सिक्किम है दोस्तों, ये हमारा बाईसवां स्टेट बना था, बाईसवां राज्य बना था। ऑल राइट, चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वायसरॉय में कौन सा वायसरॉय है जो अप, आ, अपने अंडमान दौरे के समय मारा गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए। देखिए कौन सा वायसरॉय है जो अपने अंडमान दौरे के समय मारा गया था, तो वह लॉर्ड मेयो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि बी आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ रहा है कि शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? आपके ऑप्शंस में आपका गंगा है, गोदावरी है, कृष्णा है या कावेरी है। तो गाइज करेक्ट आंसर होगा कावेरी, यह आपको पता होना चाहिए। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन आता है, कौन से राजवंश ने दिल्ली सल्तनत पर अधिक समय तक शासन किया? कौन से राजवंश ने दिल्ली सल्तनत पर अधिक समय तक शासन किया? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है तुगलक, यानी कि सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन है, चतुर्थ बौद्ध संगीत के उपाध्यक्ष कौन थे? Deputy chairman of fourth Buddhist council. दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए एक तो आप यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पे डिप्टी चेयरमैन के बारे में बात की गई है, तो डिप्टी चेयरमैन तो थे अश्वघोष, ठीक है, यानी कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। बट यहीं पे अगर आपसे पूछा जाए कि प्रेसिडेंट कौन थे, तो प्रेसिडेंट थे दोस्तों वासुमित्र। तो इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, ये आपके प्रेसिडेंट थे, ठीक है ना। चतुर्थ बौद्ध संगीत के उपाध्यक्ष की बात की जाए तो अश्वघोष और प्रेसिडेंट की बात की जाए तो वह थे वासुमित्र। दोनों में कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है देख लेते हैं। और देखिए अगर आपको ये सेशन अच्छा लगता है प्लीज़ लाइक जरूर कर दिया करें, ठीक है। नेक्स्ट है आ, मलेशिया के भूमध्यवर्ती क्षेत्र की जनजाति को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं भाई जरा बताइएगा। सेमांग कहते हैं। क्या कहते हैं? Semang is the right answer. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चाय में निम्नलिखित में से क्या होता है? चाय में निम्नलिखित में से क्या होता है? तो चाय में दोस्तों प्रेजेंट होता है कैफीन, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि चाय ज़्यादा पीना अच्छी बात नहीं होती है क्योंकि उसमें कैफीन होता है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे लंबे समय तक टिकने वाला वृक्ष कौन आ, कौन सा है, जरा बताइएगा।
करवेकस दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। पृथ्वी पर सबसे लंबे समय तक टिकने वाला जो ट्री है वह कौन सा है? करवेकस। ऑल राइट, काफी अच्छा क्वेश्चन है। भूकंप केंद्र के ठीक नीचे के बिंदु को क्या कहते हैं? भूकंप केंद्र के ठीक नीचे के बिंदु को दोस्तों एपिसेंटर यानी कि अधिकेंद्र कहते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा that is option C. All right, अगला क्वेश्चन कहता है प्रथम भारतीय उपग्रह कौन सा है? The first Indian satellite is the. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरे वाह, आर्यभट्ट दोस्तों राइट आंसर होगा। याद रखिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे अलग-अलग आंसर लगा रहे हैं, ठीक है, भास्कर ये आंसर नहीं होगा, Aryabhata is the right answer, ये आपको याद रखना है। दोस्तों ओलंपिक खेलों में प्रथम भारतीय महिला पदक विजेता का नाम बताइए। तो देखिए प्रथम की बात की गई, प्रथम महिला, तो क्वेश्चन वैसे ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, और फिर बात की गई ओलंपिक मेडल की, तो ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कर्नाम मलेश्वरी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों सी राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है राउरकेला इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? राउरकेला इस्पात संयंत्र, Rourkela, where is Rourkela steel plant situated? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों उड़ीसा हो जाने वाला है। ठीक है, Orissa is the right answer. अगला क्वेश्चन है प्रस्तावना की विचार खालिस्तान संविधान से लिया गया है। प्रेम्बल का जो दोस्तों विचार है वो कहाँ से लिया गया है? आइडिया जो है प्रेम्बल का, the idea of preamble was borrowed from the constitution of, किस देश के संविधान से लिया है? तो ये लिया है हमने यूएसए से, अमेरिका से। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा विटामिन जई और गेहूं में पाया जाता है? कौन सा विटामिन जई और गेहूं में पाया जाता है? तो जई और गेहूं में विटामिन पाया जाता पाया जाता है दोस्तों विटामिन बी, यानी कि A is the right answer. अगला क्वेश्चन है जगदीशपुर में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? वो lead the revolt at Jagdishpur. अरे वाह, क्या बात है, यहाँ पे कुंवर सिंह राइट आंसर हो जाने वाला है दोस्तों, बी करेक्ट आंसर होगा। सेशन पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण थोड़ा पीला होता है दोस्तों?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कैरोटीन, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, colour of cow milk is slightly yellow due to the presence of keratin. अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय का भार लगभग कितना होता है दोस्तों? Weight of heart of human being is approximately कितना होता है दोस्तों? देखिए यहाँ पे कई बार आपको ऑप्शन में तीन सौ से चार सौ या साढ़े तीन सौ ऐसे ऑप्शंस में मिल जाएंगे, बट अप्रोक्स की बात की जाए तो नज़दीक कौन सा है? थ्री हंड्रेड ग्राम्स। तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, निम्न में से कौन सी रबी की फसल है? Which of the following is crop of rabi? तो गेहूं वीट जो है ये रबी की फसल है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाने वाला है, ये आप याद रखिएगा। कौन सी घटना विदेशी स्थल में घटित हुई थी? कौन सी घटना दोस्तों विदेशी स्थल में घटित हुई थी, ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मर्डर ऑफ कर्जन वैली। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाने वाला है। गाइज नेक्स्ट है, कौन सा राज्य भूटान को स्पर्श नहीं करता है? Which state does not touches Bhutan? तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा दोस्तों, which state does not touch Bhutan. तो देखिए कई स्टूडेंट को लगता है मेघालय भूटान को टच करता है, बट ऐसा नहीं है। बाकी अरुणाचल प्रदेश, असम और सिक्किम ये भूटान को टच करते हैं। नेक्स्ट है, Port Said is situated in which sea? किस सागर के स्थित आ, सागर में स्थित है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मेडिटेरियन सी, भूमध्य सागर। ठीक है ना। चलिए, आईसीआरसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आईसीआरसी का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है जिनेवा में। राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया? ये तो क्वेश्चन कई बार शायद मैं करा चुका हूँ, अगर अभी भी गलत किया आपने फिर तो यार मतलब आप याद नहीं रखते हो चीज़ों को। गुलजारी लाल नंदा राइट आंसर हो जाएगा। जवाहरलाल नेहरू के निधन के पश्चात किसने प्रधानमंत्री पद ग्रहण किया दोस्तों? गुलजारी लाल नंदा ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से किसके द्वारा हटाया जा सकता है?
तो भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से किसके द्वारा हटाया जा सकता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पार्लियामेंट, यानी कि संसद द्वारा। नेक्स्ट है, मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है ना। Merdeka cup is related with which game? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है फुटबॉल, ठीक है ना। अब बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे गलत कर चुके हैं, बट फुटबॉल ही इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, ऐश्वर्या का हाल ही में निधन हो गया, वह खालिस्तान थे। ए ऐश्वर्या का हाल ही में निधन हो गया, वे एक क्या थी दोस्तों? वे पत्रकार थी, जर्नलिस्ट थी, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने स्थानीय निकाय चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की शर्त को समाप्त कर दिया? जरा बताइएगा किस राज्य ने ऐसा किया है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस क्वेश्चन के बारे में, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाने वाला है आपका, बिल्कुल सही है, राजस्थान। क्या हो जाएगा? Rajasthan is the right answer. महिलाओं की राष्ट्रीय मुक्केबाजी चैंपियनशिप का खालिस्तान संस्करण विजयनगर कर्नाटक में आयोजित हुआ, ठीक है। तो जल्दी से बताइए ये दोस्तों कौन सा थर्ड एडिशन था, यानी कि राइट आंसर बी हो जाने वाला है, ठीक है ना। दोस्तों अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका कि किसको मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as a chief information commissioner? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? यशवर्धन कुमार सिन्हा। क्या हो जाएगा? यशवर्धन कुमार सिन्हा, यानी कि आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की उप कप्तान स्मृति मंधाना को महिला क्रिकेट ऑफ द ईयर के साथ साथ आईसीसी द्वारा महिला one day player of the year चुना गया है, वह किस राज्य से है? दोस्तों ये है महाराष्ट्र राज्य से, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किसको रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new railway board chairman? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Who has been appointed as the new railway board तो देखिए यहाँ पे एक्चुअल में दोस्तों, एक्चुअल में ये वाला जो क्वेश्चन है ना, आई थिंक ये गलत हो चुका है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जो सुनीत शर्मा है, ठीक है ना, तो वैसे वी के यादव यहाँ पे राइट आंसर हो जाता, बट ये आप याद रखिएगा, ठीक है। जेयर बोल्सोनारो ने खालिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्राजील के, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है जस्टिस चोलेंद्र सामसोर जी बी राणा ने खालिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में पदभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेपाल के, ठीक है ना, नेपाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट है, किस देश ने प्राचीन हिंदू धार्मिक स्थल पंच तीर्थ को राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया है? तो ये घोषित किया दोस्तों पाकिस्तान ने, यानी कि राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व ब्रेल दिवस प्रत्येक वर्ष खालिस्तान को मनाया जाता है। तो World Braille Day is observe every year on, देखिए वर्ल्ड ब्रेल डे चार जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसने जालंधर में महिला विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Smriti Irani, Smriti Irani is the right answer, ये आपको याद रखने पे। आ, मैंने ये वाला आपको चार जनवरी बताया ना दोस्तों। नेक्स्ट है, खालिस्तान से नोबेल पुरस्कार विजेता अवराम हारेको और खालिस्तान के एक डक्कन एम होल्डन ने जालंधर में चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस का उद्घाटन किया। तो इसका राइट आंसर जरा बताइएगा। खालिस्तान के राष्ट्रपति मादुरो ने दूसरे कार्यकाल के लिए शपथ ली। तो ये लिए दोस्तों वेनेजुएला में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। कुछ टेक्निकल इशू हो रहा है क्या अभी? बीच बीच में वॉइस कट रही है क्या मेरी? आपको अगर बीच बीच में मेरी आवाज़ कट के सुनाई दे रही होगी तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जयदीप गोविंद को राष्ट्रपति मानव अधिकार आयोग का महासचिव नियुक्त किया गया। और यहाँ पे एनएचआरसी का मुख्यालय कहाँ है?
तो एनएचआरसी का मुख्यालय दोस्तों आपका नई दिल्ली में है, ठीक है। आ, किस लेखिका ने अपने उपन्यास सिंग टू लिव बिहाइंड के लिए सुशीला देवी साहित्य पुरस्कार जीता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नमिता गोखले, यानी कि A is the right answer. Next है, किसको फिलिप कोटला राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है? किसको फिलिप कोटला राष्ट्रपति पुरस्कार मिला है? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है दोस्तों नरेंद्र मोदी को, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गया आश्रयों से आवारा गायों को गोद लेने वाले व्यक्तियों और संस्थानों को सम्मानित किया है? तो ऐसा करने वाला राज्य कौन सा है दोस्तों? अब बहुत सारे स्टूडेंट तो उत्तर प्रदेश आंसर लगाएंगे, बट उत्तर प्रदेश नहीं है, ये राजस्थान है दोस्तों। नेक्स्ट है, किसने दसवें सिख गुरु गोविंद गुरु गोविंद सिंह जी की तीन सौ बावनवीं जयंती पर नई दिल्ली में एक स्मारक सिक्का जारी किया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है नरेंद्र मोदी, ठीक है ना। किस राज्य में पोंगल त्योहार मनाया गया है? तो तमिलनाडु इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1956 में अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता की किलेबंदी को बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला ने माना था। ये इसका था दोस्तों उसकी संप्रभुता पर हमला, यानी कि attack upon his sovereignty. Option आपका बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के स्वतंत्र राज्य की स्थापना किसने की? तो वो founded independent state of Bengal. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मुर्शिद कुली खान, यानी कि option C is the right answer. दोस्तों मुर्शिद कुली खान हो गया राइट आंसर, ठीक है। बंगाल का नवाब कौन था जब बक्सर की लड़ाई लड़ी गई थी? तो जब बक्सर की लड़ाई लड़ी गई थी दोस्तों, मीर कासिम इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उस समय बंगाल का नवाब कौन था? मीर कासिम था। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि निम्नलिखित में से अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा लड़ी गई सबसे निर्णायक लड़ाई कौन सी थी?
तो सबसे निर्णायक जो लड़ाई लड़ी गई थी वो थी बैटल ऑफ बक्सर। ठीक है, right answer is option A. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने भारत में अपने व्यापार को सुविधाजनक बनाने के लिए महत्वपूर्ण फरमान अंग्रेजों को दिया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाने वाला है? फारूक सियार, यानी कि D is the right answer. सहायक गठबंधन की प्रणाली को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय मूल शासक कौन था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाने वाला है हैदराबाद के निजाम, यानी कि आपका डी राइट आंसर होगा। ठीक है, चले नेक्स्ट। दोस्तों एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मीर जाफर। तो आगे के लिए इस क्वेश्चन को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो दोस्तों ब्लैक होल त्रासदी में हुई थी, आपको बताना है ब्लैक होल ट्रेजेडी जो है वाज हेल्ड इन कहाँ पर हुई थी? ये हुई थी दोस्तों कोलकाता में। ठीक है, जिसमें नंबर ऑफ यूरोपियंस वर इम्पी मतलब जिनको जेल में बंद कर दिया गया था। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कब हुई थी दोस्तों, 1756 में, तो ईयर भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लासी किस नदी के किनारे स्थित है? तो Plassey was situated on the bank of which river? Hooghly. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हुगली रिवर। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों, नेक्स्ट है मनिहारी का युद्ध कब हुआ? तो मनिहारी का युद्ध है दोस्तों बैटल ऑफ मनिहारी 1756, तो यहाँ पे राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मुर्शिदाबाद से मुंगेर अपनी राजधानी किसने स्थानांतरित की? बताइए जल्दी से। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मीर कासिम ने। किसने? Mir Qasim is the right answer. Next question है दोस्तों आपका, बंगाल का अंतिम गवर्नर कौन था? देखिए वान हेस्टिंग जो है वो बंगाल का लास्ट गवर्नर था, जो कि 1772 में अपॉइंट हुआ था, मतलब नियुक्त हुआ था वहाँ पे। तो इनमें से कोई नहीं है, none of these right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है आपका, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का गवर्नर कौन था?
तो वो was the governor of Bengal at the time of battle of Buxar is Lord Clive, यानी कि यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा एवं विधानसभा के प्रतिनिधियों को निर्वाचित करने अर्थात वयस्क मताधिकार का अधिकार प्रदान करता है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 326। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है आपका, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा संविधान उपचारों का अधिकार, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है राज्य के राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? तो चीफ जस्टिस दिलाता है दोस्तों, ठीक है, राज्य के राज्यपाल को, यानी कि chief justice of high court. तो राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त की पदावली क्या है? What is tenure of chief election commissioner of India, sorry commission of India. तो ये आपका हो जाएगा what is tenure of chief election commission of India. बिल्कुल सही आंसर किया है, छः साल यहाँ पे आंसर होगा, बट सिक्स ईयर और sixty five year whichever is earlier, ये इसका आंसर होगा एक्चुअल में। तो यहाँ पे डी राइट आंसर हो जाएगा। छः साल ठीक है, बट उसमें और लगा के पैंसठ वर्ष भी होना चाहिए था, जो भी पहले हो, ठीक है। तो पूरा ऑप्शन नहीं दिया गया है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी। चलिए अब नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं। और देखिए जितने भी स्टूडेंट ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को पास भी शेयर कर देना। नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं। दोस्तों आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, पोस्टल वोटिंग को अन्यथा कहा जाता है, postal voting is otherwise called. अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और इस सेशन को जितना हो सके लाइक करिए और अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करिएगा। देखिए पोस्टल वोटिंग को अन्यथा कहा जाता है प्रॉक्सी वोटिंग, यानी कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपका पहला क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन है, सरकार की स्थिरता में आश्वासन दिया है। तो सरकार की स्थिरता में दोस्तों आश्वासन दिया है प्रेसिडेंटल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ये फॉर्म नहीं होगा, फॉर्म होगा एफ ओ आर एम, तो इसको प्लीज करेक्ट कर लेना। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका बी हो जाने वाला है। तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति के कार्यालय में रिक्त को भरा जाएगा कितने महीने के अंदर अंदर? वन मंथ, सिक्स मंथ्स या थ्री मंथ्स या फिर वन ईयर।
बिल्कुल दोस्तों, देखिए according to the Indian constitution the vacancy in the office of the president of India shall be filled within six months. ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, छह महीने के अंदर अंदर प्रेसिडेंट का जो रिक्त होगा दोस्तों वो फिल करना होगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम उम्र में वर्ल्ड नंबर वन सीड बनने वाले टेनिस स्टार कौन है? जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मार्टिना हिंगिस, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों डी राइट आंसर। ठीक है, यह आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन है, विश्व मोहिनी क्या है? What is विश्व मोहिनी? तो देखिए ये जो, ये एक बुक है जो कि भारतीय नृत्यों पर एक प्रसिद्ध पुस्तक है ये, ठीक है, a famous book on Indian dancer. तो ये आपको याद रखना है, यानी कि correct answer is option D. अगला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो जल्दी से बताइए, the main function of the World Trade Organization. तो इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग। देखिए इसमें दो क्वेश्चन पूछ ले गए, एक तो व्यापार डब्ल्यू टी ओ का मुख्यालय, तो मुख्यालय तो आप सभी को पता है जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अब इसका फंक्शन क्या है, ये दूसरा क्वेश्चन है इसी क्वेश्चन में। क्वेश्चन इसका आंसर हो जाएगा सदस्य देशों के बहुपक्षीय व्यापार संबंधों को सुविधाजनक बनाने और व्यापार नीतियों की समीक्षा करना डब्ल्यू टी ओ का कार्य होता है दोस्तों, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का कार्य होता है। ठीक है, सदस्य देशों के बहुपक्षीय व्यापार संबंधों को सुविधाजनक बनाना और व्यापार नीतियों की समीक्षा करना। ऑलराइट, आई होप कि आपको ये पॉइंट समझ आ गया होगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। इंग्लैंड को पुस्तक ए पैसेज के लेखक का नाम बताइए। A passage to England, name the author of the book a passage to England. इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों नीरद सी चौधरी होगा। ठीक है, यानी कि आपका करेक्ट आंसर बी रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है, भारत द्वारा अग्नि द्वितीय के परीक्षण के मध्य पाकिस्तान द्वारा लंबी दूरी की मिसाइल का परीक्षण किया गया था। तो जल्दी से आंसर बताइए, मद्देनजर हो गए, इसको करेक्ट कर लेना। मद्देनजर पाकिस्तान द्वारा लंबी दूरी की मिसाइल का परीक्षण किया गया था। तो इनके यहाँ पे हाँ गोरी सेकंड मिसाइल का परीक्षण किया गया था जब भारत द्वारा अग्नि द्वितीय मिसाइल का परीक्षण किया गया था। ऑलराइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय नौसेना जहाज को एक समुद्री संग्रहालय में परिवर्तित किया जा रहा है, तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही है, विक्रांत यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाने वाला है। अगला क्वेश्चन है, प्रोफेसर अमर्त्य सेन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? देखिए प्रोफेसर अमर्त्य सेन के बारे में इनमें से अगर मैं बात करूं तो सभी सही है, ऑल द अबव, उपरोक्त सभी, ये आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चिकित्सकीय रूप से सहायता प्राप्त आत्महत्या को वैध बनाने वाला पहला देश, first country to legalise medically assist suicides, तो ये दोस्तों देश है नीदरलैंड, ठीक है ना, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, वर्ष 1999 का बैसाखी महोत्सव पंजाब के किस आ, के बहुत ऐतिहासिक महत्व है, क्योंकि इसके पीछे क्या रीजन है? बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि यह खालसा पंथ की नींव के क्षेत्र को याद करता है, इसलिए वर्ष 1999 का बैस-, बैसाखी महोत्सव पंजाब के लिए बहुत ऐतिहासिक और महत्व रखता है। अगला क्वेश्चन है, एक्सोबायोलॉजी के अध्ययन से संबंधित है, ये किस चीज के अध्ययन से संबंधित है? बिल्कुल सही है, जीवित जीवों के बाहरी चरित्र के लिए, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। एक्सोबायोलॉजी मीन्स जीवित जीवों के बाहरी चरित्र के। वेरी वेल डन, बहुत ही बढ़िया। हड़प्पा वासियों की सामाजिक व्यवस्था थी काफी समतावादी थी, ठीक है, तो ये आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाने वाला है। निम्नलिखित में से कौन सा वेद प्रारंभिक वैदिक युग की सभ्यता के बारे में जानकारी प्रदान करता है? Which of the following Vedas provides information about civilization of the early Vedic age? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद, यानी कि right answer is option A.
नेक्स्ट है, जो विश्वविद्यालय गुप्त युग के बाद प्रसिद्ध हुआ था वह कौन सा था? The university which become famous in the post Gupta era was. तो यहाँ पे राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा नालंदा, यानी कि C is the right answer. Banabhatta के सम्राट के दरबारी कवि थे। Banabhatta was the court poet of which empire. तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों इस क्वेश्चन की, तो राइट आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन, ठीक है, यानी कि C is the right answer. पहला भारतीय शासक जिसने अरब सागर में भारतीय नौसेना की सर्व स्थापित की थी, तो ये कौन सा राजा था दोस्तों? राजा राजा फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि यहाँ पे A is the right answer. Next है, मुगल चित्रकला के शासनकाल के दौरान अपने चरम पर पहुँची है। Mughal painting reach its high during the reign of, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ जहांगीर के समय में, ठीक है, जहांगीर राइट आंसर होगा। बीसवा क्वेश्चन है, बंगाल के स्थायी राजस्व समझौते द्वारा पेश किया गया था। तो दोस्तों permanent revenue settlement of Bengal was introduced by Cornwallis. किसके द्वारा किया गया था दोस्तों? कॉर्नवालिस के, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, भारत में चरमपंथी आंदोलन के जनक कौन है? तो भारत में चरमपंथी आंदोलन के जनक हैं बाल गंगाधर तिलक। कौन दोस्तों? Bal Gangadhar Tilak is the right answer. विश्व बैंक आमतौर पर देता है, the world bank normally gives, विश्व बैंक आमतौर पर देता है, अरे क्या बात है दोस्तों, medium and long terms loans, यानी कि ऑप्शन आपका हो जाएगा डी राइट आंसर। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के साथ अस्तित्व में आया। The International Monetary Fund come into existence with, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस यानी कि सम्मेलन राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि वित्तीय साधन को प्राथमिक सुरक्षा कहा जाता है यदि यह देयता का प्रतिनिधित्व करता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, भारत सरकार यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवा सहकारी समिति है, सर्विस कोऑपरेटिव आर। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मार्केटिंग सोसाइटीज, यानी कि C is the right answer. Next question है, ब्रेक इवन पॉइंट पर आउटपुट वह आउटपुट है जिस पर निर्माता सक्षम है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस क्वेश्चन की तो ये दोस्तों कुल लागत यानी कि रिकवर टोटल कॉस्ट, ठीक है, रिकवर टोटल कॉस्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है आपका 1950 में विश्व व्यापार में भारत की हिस्सेदारी बताना है आपको क्या हुई थी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इस क्वेश्चन के बारे में दोस्तों तो राइट आंसर हो जाने वाला है बिल्कुल आ, मिश्रित हुई थी, मतलब है सो अ मिक्स ट्रेंड, यानी कि कभी इंक्रीज हुई थी कभी डिक्रीज हुई थी, तो ये आपका रहेगा राइट आंसर। अच्छा, ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में आया था इसलिए मैंने पूछा आपसे, ठीक है, कभी आप सोच रहे हो कि ये कहाँ से क्वेश्चन बन जाएगा। जानवरों में एंजाइम सिस्टम नहीं होते हैं जो उन्हें ऊर्जा का उपयोग करने में सक्षम बनाते हैं। तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वाटर, पानी इज द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन कहता है कि एक क्लोन का एक उपनिवेश है, a clone is a colony of. देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कोशिकाएं सामान्य अनुवांशिक संविधान है, cells having a similar genetic constitution, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि C is the right answer.
नेक्स्ट है, कीटों द्वारा परागित फूलों के परागकण हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा that is option rough and sticky is the right answer. क्या होगा दोस्तों? रफ एंड स्टिकी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खदानों के संरक्षण के लिए निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? What is the right answer? Guys यहां पे जो राइट आंसर होगा that is option sodium benzoate is the right answer. Sodium benzoate right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, एस्बेस्टार के कारण होने वाला रोग कौन सा है दोस्तों? तो वात स्फीति राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, आंख में रंग दृष्टिहीन की उपस्थिति से प्रभावित होता है। जल्दी से बता दीजिए। इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा सांकू। ठीक है, Sanku is the right answer. Next है, भारत की प्रसिद्ध लैंगून झील कौन सी है? The famous lagoon lake of India is, तो ये चिल्का लेक हो जाएगा। ठीक है, चिल्का लेक यानी कि B is the right answer. Next है, एक प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों का विभाजन है। तो प्रकाश का विवर्तन हो जाएगा diffraction of light. Alright. Next है, पृथ्वी के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ केंद्रित है? इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों हो जाने वाला है क्या? पैसिफिक यानी कि प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट इज, उत्तरी गोलार्ध में हवाओं के दाएं ओर विक्षेपण किस आ, किसके कारण होता है?
तो right answer is rotation of the earth, पृथ्वी के रोटेशन पर, यानी कि आपका बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन चाय पत्ती के प्रसंस्करण के महत्वपूर्ण चरणों में से एक नहीं है? किण्वन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Fermenting is the right answer. चलिए जी, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उन्नीस सौ बानवे के संयुक्त राष्ट्रीय प्रायोजित पृथ्वी सम्मेलन को सिद्धांतों की घोषणा के साथ समाप्त किया गया, जिसे एजेंडा 21 के रूप में जाना जाता है। तो 21 के लिए क्या स्टैंड है, 21 से क्या तात्पर्य है यहाँ पे ये बताना है। तो 21 से दोस्तों 21वीं सदी, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी यहाँ पे तात्पर्य है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन पर भारत की पहली राष्ट्रीय कार्य योजना कब शुरू की गई थी? कब शुरू की गई थी? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 2008 में, यानी कि B is the right answer. निम्नलिखित में से कौन उन्नीस सौ बानवे के पृथ्वी शिखर सम्मेलन समझौते का हिस्सा नहीं था? इसका राइट आंसर होगा इंक्लूसिव डेवलपमेंट, समावेशी विकास। बिल्कुल सही है, यह आपका सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस सौ बानवे के पृथ्वी सम्मेलन के बाद कौन सा नया संगठन अस्तित्व में आया था? देखिए उस समय आया था UN commission on sustainable development, यानी कि सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र आयोग। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर रहने वाला है। क्योटो प्रो, प्रोटोकॉल के तहत निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है या शामिल नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी। ओजोन दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अब तक पार्टियों यानी कि सी ओ पी एस के कितने सम्मेलन हुए हैं? तो अभी तक ये हुए हैं 25, यानी कि D is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम पर्यावरण की सुरक्षा और सुधार के लिए है था?
गाइस बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आ, ये अधिनियम था आपका इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1982, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1982, ठीक है। एक क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण की स्थापना के लिए कौन सा अधिनियम प्रदान करता है? तो अगर मैं इस क्वेश्चन की मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर हो जाने वाला है बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002, ठीक है ना। नेक्स्ट इज निम्नलिखित में से कौन सा ग्रीन हाउस प्रभाव का सबसे अच्छा उदाहरण है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सनलाइट वार्म्स योर कार, यानी कि A is the right answer. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्लीय वर्षा का मुख्य घटक क्या है? What is the main constitution of acid rain? Constituent of acid rain का क्या है दोस्तों? ये सभी हैं दोस्तों, ठीक है ना। अम्लीय वर्षा का मुख्य घटक ये सभी है, ठीक है। Nitrogen oxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, याद रखना। ओजोन रिक्तीकरण की समस्या सर्वप्रथम कब पहचानी गई? तो ये कब पहचानी गई थी दोस्तों, जरा बताइएगा। 1970 में, 1970 इज द राइट आंसर. किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र या निवास स्थान में वनस्पति समुदाय का विकास से प्रभावित होता है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन वायु प्रदूषण के स्रोतों से संबंधित नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एसिड रेन्स, यानी कि B is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा या से डिम कम, कंपोजर्स के रूप में उत्पाद है? तो डिकम्पोजर के उप उत्पाद है, इसका सही आंसर हो जाएगा ये ऑल है दोस्तों, ठीक है। ये सभी वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड, फास्फोरस, ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल की किस परत को ओजोनोस्फीयर भी कहा जाता है?
दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फेयर, यानी कि बी राइट आंसर। पारिस्थितिकी तंत्र के माध्यम से खनिजों और यौगिकों के विभिन्न पैमाने पर संकित है दोस्तों। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका बायोजियोलॉजिकल सर्कल, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी। सॉरी बायोकेमिकल साइकिल्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है भाई। Biogeochemical cycle is the right answer. तूफान के दौरान किस कारण से एक प्रचंड गति उत्पन्न होती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कोरिओलिस फोर्स, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर। दक्षिण पूर्व एशिया में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के रूप में जाना जाता है। गाइस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टाइफून, टाइफून को जाना जाता है। हरिकेन के केंद्र के रूप में जाना जाता है। The centre of the hurricane is known as eye के रूप में, ठीक है ना, हरिकेन केंद्र के रूप में जाना जाता है आई, यानी कि option B is the right answer. Atlantic तूफान का मौसम शुरू होता है तो एक जून को, यानी कि राइट आंसर ये ऑप्शन ए, ठीक है ना, एक जून से तीस नवंबर तक। तूफान या उष्णकटिबंधीय चक्रवात के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? देखिए ये सारे सही लिखे हुए हैं, बट कैमली जो तूफान था वो उन्नीस सौ तिरसठ, ये वाला गलत लिखा हुआ है, तो राइट आंसर ये ऑप्शन डी। कैमली हुरिकेन जो था दोस्तों वो 1969 में आया था, 1969, तो याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है एल नीनो शब्द किस भाषा से लिया गया?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा स्पेनिश भाषा से। किससे दोस्तों? Spanish is the right answer. तूफान को किस आ, कि, कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? तो ये राइट आंसर होगा आपका पांच श्रेणियों में। ला नीना शब्द किस भाषा से लिया गया है? ला नीना शब्द किस भाषा से लिया गया दोस्तों? स्पेनिश भाषा से लिया गया है, यानी कि बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस घटना में पूर्वी शांत क्षेत्र में निम्न वायु सतह का दबाव होता है? Which of the following phenomena contain low air surface pressure in the eastern Pacific? El Nino इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यह आपको याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र के सतह पर्यावरण के मुद्दे पर पहला बड़ा सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? देखिए ये आयोजित किया गया था 1972 में, ठीक है ना, यह है आपको याद रखना है। पहली बार वेंगरी मैथाई साहित्य पर्यावरण चैंपियनशिप को वैश्विक 500 पुस्तक सॉरी पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किए गए? तो ये किए गए थे 1987 में, ये आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। चले, पहला ओजोन छिद्र कब खोजा गया था? पहला ओजोन छिद्र कब खोजा गया था? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर 1950 हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्षेत्र में ओजोन परत की कमी पाई जाती है? यहाँ पे राइट आंसर स्ट्रेटोस्फीयर हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. And next है, ओजोन परत में कमी किसके कारण होती है? ये होती है दोस्तों क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण, यानी कि डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एंड आपका अगला क्वेश्चन है, 1992 के पृथ्वी सम्मेलन के बाद कौन सा नया संगठन अस्तित्व में आया था? तो ये आपका आया था ये क्वेश्चन तो शायद हमने अभी किया था, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ये वाला क्वेश्चन भी अभी हमने किया था, सत्तरवा क्वेश्चन भी। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, अभी हम करके आए हैं अगर आपने यहाँ तक सेशन देखा है। चलिए, और अब मैं दूसरी पीडीएफ लेके आता हूँ, उसमें भी सत्तर क्वेश्चन होंगे। इसी तरीके से हम सारी इस पूरी क्विज को कवर करने वाले हैं। केवल और केवल इसमें क्विज रहने वाली है, डिटेल बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। तो आप इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं कि कितने क्वेश्चंस के आंसर आप सही कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पीडीएफ पे आते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भारत में खोजा गया सबसे पहला शहर। बहुत ही इजी क्वेश्चन है दोस्तों, हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है, ठीक है। और सेशन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, अपने सभी दोस्तों के साथ में भी शेयर करना है। देखिए, सबसे पहले भारत में खोजा गया शहर था हड़प्पा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। हड़प्पा सिंधु घाटी सभ्यता का एक महत्वपूर्ण स्थल है। अच्छा, कई बार एग्जाम में ये पूछा जाता है कि वर्तमान में कहाँ पर है। यह अभी पंजाब पाकिस्तान के वर्तमान साहिवाल जिले में स्थित है और इसकी खोज दोस्तों 1921 में हुई थी। किसके द्वारा हुई थी ये तो सभी को पता ही होगा, कमेंट बॉक्स में बताइए। डॉक्टर आर साहनी के द्वारा हुई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है, संस्कृत भाषा का पहला व्याकरणकर्ता कौन था दोस्तों, ये बताना है आपको, जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा पन्नी, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने यहाँ पे आंसर गलत किया होगा मुझे लग रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, हड़प्पा वासियों की सामाजिक व्यवस्था थी कैसी थी दोस्तों, ये आपको बताना है। देखिए, हड़प्पा वासियों की जो सामाजिक प्रणाली थी यानी कि व्यवस्था थी, ये काफ़ी समतावादी थी, बहुत ही समतावादी। इसका मतलब होता है समानता और समान अधिकार वाली थी, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा। फटाफट कवर करते हैं इस क्विज को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चौथा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन योग का अग्रणी था? तो ये तो आप सभी आंसर लगा सकते हो। देखिए, पतंजलि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। पतंजलि योग के प्रणेता थे, उन्होंने योग सूत्र एक सौ छियानवे सूत्रों का संग्रह लिखा है जो राजयोग के संस्थापक ग्रंथ में है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन है, देवी माँ की पूजा का संबंध था। आपको बताना है देवी माँ की पूजा का संबंध इनमें से किसके साथ है।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता के साथ है। ठीक है, देखिए मोहनजोदड़ो में बहुत बड़ी संख्या में देवी देवताओं की टेराकोटा मूर्ति की खुदाई की गई है। इस तथ्य से स्पष्ट हो जाता है कि देवी देवता जो मतलब देवी की जो है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग प्रमुख देव देवता थी या फिर देवी थी, मतलब पूजा की जाती थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है, हड़प्पा स्थल की खुदाई के समय भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण महानिदेशक कौन थे दोस्तों? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा जॉन मार्शल, यानी कि option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आता है, गार्गी, मैत्रेय और कपिला का घर था कहाँ पर था, ये बताना है दोस्तों। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा मिथिला में था, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। ठीक है, अभी आ, मिथिला जो है ये वर्तमान में अभी बिहार आ, बिहार का एक स्थान है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा वेद प्रारंभिक वैदिक युग की सभ्यता के बारे में जानकारी प्रदान करता है? देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों ऋग्वेद हो जाएगा। देखिए ऋग्वेद जो है वो ओल्डेस्ट वेद है चारों चार वेद में से। ठीक है, और ये आपको याद रखना है, ये हजारों भजनों और मंत्रों का संग्रह है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वैदिक गणित का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है। देखिए जितने भी क्वेश्चन कराने वाला हूँ ना, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। पूरा सेशन देखने के बाद में अपना स्कोर जरूर बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है, सुलभ सूत्र दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत क्या थी? सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत दोस्तों क्या थी, ये तो आप सभी जानते ही हैं। सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत कृषि यानी कि एग्रीकल्चर थी। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृत्रिम डॉकयार्ड वाला एकमात्र सिंधु स्थल कौन सा था? तो इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा लोथल था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत के राज्य प्रतीक में सत्यमेव जयते शब्द से लिया गया है। आपको बताना है सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है। देखिए सत्यमेव जयते शब्द मुंडको उपनिषद से लिया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, उपनिषद कौन सा? मुंडको उपनिषद से। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारतीय संगीत की उत्पत्ति का पता लगाया जा सकता है किस किससे लगाया जा सकता है दोस्तों? बिल्कुल सामवेद से, यानी कि सामवेदिक संहिता इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ऑलराइट, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में अनुपस्थित था? इन चारों में से एक ऐसा है जो अनुपस्थित था दोस्तों। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल काउ, यानी कि गाय दोस्तों नहीं मिलती है उस समय में, ठीक है, मतलब कोई प्रमाण नहीं मिलता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है, प्रारंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था खालिस्तान पर आधारित थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों व्यवसाय यानी कि ऑक्यूपेशन ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर पे आधारित थी। निम्नलिखित में से किस ऋग, ऋग्वैदिक देवता ने तूफान का प्रतिनिधित्व किया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मारुत ने, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा, सॉरी ये एम होगा भाई, इसको करेक्ट कर लेना, आ, ये वी नहीं होगा प्लीज़, ये इंग्लिश में करेक्ट कर लेना, M A R U T. Okay चलिए अगला क्वेश्चन है, दुर्ग के आ, बना सिंधु का एकमात्र शहर कौन सा था? तो ये था दोस्तों चनोदड़ो, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। ठीक है, बिना किसी गड्ढे के एकमात्र सिंधु शहर था दोस्तों ये। चलिए अगला क्वेश्चन, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग आमतौर पर अपने घरों का निर्माण करते थे। ये तो मतलब काफ़ी इजी हो गया, जली हुई ईंटों से यानी कि ब्रंट ब्रिक से। ठीक है भाई, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे महत्वपूर्ण अनाज वैदिक युग में उगाया गया था? तो दोस्तों जौ उगाया गया था, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र निम्नलिखित में से किस वैदिक देवता को संबोधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सावित्री को, यानी कि C is the right answer. चलिए नेक्स्ट, तो सावित्री राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र निम्नलिखित में से किस वैदिक देव, देवी को संबोधित है? सावित्री, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता की आकर्षक विशेषता थी।
शहरी सभ्यता दोस्तों, ठीक है। मतलब बहुत सारे क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो कि आप सभी को पता ही होगा, है ना। नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक संहिता में इसके एक चौथाई भजनों को समर्पित है। किसको समर्पित है? इंद्र को, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान हड़प्पा सभ्यता के निशानों की खोज करने वाला पहला व्यक्ति था? तो गाइज ए कनिंघम इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन, सिंधु घाटी में खुदाई में निम्नलिखित में से कौन सा अवशेष वाणिज्यिक और आर्थिक विकास को इंगित करता है? तो मोहर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए, दो हजार से अधिक मोहरों की खुदाई की गई थी हड़प्पा स्थलों में, ठीक है। कालीबंगन में स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? कालीबंगन सिचुएटेड इन राजस्थान, तो ये राजस्थान में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा स्थलों की खुदाई में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं पाया गया है? देखिए उस समय में दोस्तों शिखर के साथ मंदिर नहीं मिल पाए गए हैं, जैसे कि अभी आज के ज़माने में हमारे मंदिर कैसे बनते हैं, ये और ये इसके ऊपर इस तरीके से ये होता है शिखर, तो उस समय ऐसे मंदिर नहीं मिलते थे, ठीक है। तो ये चीज़ भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में पहले आ चुका है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी सामग्री मुख्य रूप से हड़प्पा आत्मों के निर्माण में उपयोग की गई थी? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा टेराकोटा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। हड़प्पा की अधिकांश मोहरें जो हैं वो टेराकोटा से बनी थी, जिस पर शिलालेख और जानवरों के आ, को उकेरा गया है, मतलब कि उन पे इंस्क्रिप्शन किया गया है। तो ये भी चीज़ आपको याद रखना है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बताते रहना भाई कमेंट बॉक्स में आप कितने सही कर रहे हैं। वैदिक लोगों ने पहली बार किस धातु का उपयोग किया था? तो देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसा यहाँ पे मानते हैं कि पहला मेटल देखिए गोल्ड हो सकता है, सिल्वर, बट ऐसा नहीं है। पहला मेटल था दोस्तों कॉपर, ठीक है। वैदिक लोगों द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला पहला जो वो था तांबा था, कॉपर था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, हड़प्पा खालिस्तान नदी के तट पर स्थित है।
तो Harappa is situated on the bank of which river? तो ये रावी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता सबसे महत्वपूर्ण स्थल है हड़प्पा, ठीक है, जो कि पंजाब पाकिस्तान में रवि नदी के पूर्व के तट पर स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता की मूलभूत विशेषता क्या है दोस्तों? बिल्कुल सही क्या है, ऑर्गेनाइज्ड सिटी लाइफ। इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन देश का सर्वोच्च कानून है? तो देखिए भारत का जो संविधान है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है दोस्तों, ये हमारे देश का सबसे बड़ा लॉ है, ठीक है, इससे बड़ा कुछ भी नहीं है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से। भारत का संविधान किसके द्वारा बनाया गया था? तो भारत का संविधान दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली द्वारा बनाया गया था, जिसमें 389 मेंबर्स थे स्टार्टिंग में, बट बाद में 299 मेंबर्स बच गए थे पार्टीशन ऑफ इंडिया, इंडिया के जब विभाजन हो गया था, ठीक है ना, और उनमें से भी फिर 289 ही रह गए थे। तो मतलब आप ये सारे याद रखिए, 389 में से आपके two ninety nine, sorry two ninety nine रह गए थे, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है, भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया था, यानी कि एडोप्ट कब किया गया था? एडोप्ट होना और लागू होना दोनों अलग अलग डेट है, दोनों में कंफ्यूजन होता है। देखिए अगर बात कीजिए एडोप्ट की, तो एडोप्ट तो पहले ही हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, बट लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को। तो ये आपको याद रखना है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। चलिए जी अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? अब वही क्वेश्चन आ गया ना जो मैंने ऊपर बताया आपको, कब लागू हुआ था, तो जल्दी से आंसर बताइए। 26 जनवरी 1950 में लागू हुआ था, तो याद रखिएगा। चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, संविधान के उद्घाटन के लिए 26 जनवरी का दिन ही क्यों चुना गया? इसके पीछे क्या रीजन है? इसके पीछे रीजन ये है कि कांग्रेस ने इसे 1930 में संविधानता दिवस के रूप में मनाया था, तो इसीलिए दोस्तों इस दिन को ही संविधान दिवस के रूप में मनाने के का निर्णय लिया गया। भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए संविधान दिवस आप बहुत सारे सोचेंगे 26 जनवरी को मनाया जाता है, 26 जनवरी को नहीं मनाया जाता, 26 नवंबर को मनाया जाता है जब एडोप्ट किया गया था, ठीक है। एडोप्ट डेट को ही दोस्तों संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है, ये याद रखना है। भारत का मूल संविधान कहाँ से प्रकाशित हुआ था? जो हमारा ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन है दोस्तों वो देहरादून से प्रकाशित हुआ था, ये भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है ना। Original constitution of India took early to publish and it was publish in Dehradun.
अगला क्वेश्चन आता है कि मूल संविधान में कितने शब्दों से बना है, तो ये क्वेश्चन मैं ऑलरेडी आपको करा चुका हूँ, अस्सी हज़ार शब्दों से बना हुआ है। दोस्तों नेक्स्ट है, किस देश के संविधान दुनिया के किसी भी संप्रभु देश का सबसे लंबा लिखित संविधान है? देखिए सबसे लंबा लिखित संविधान की अगर बात की जाए तो भारत का संविधान सबसे लंबा लिखित संविधान है, जिसमें जब हमारा दे, देश में संविधान बन के अडॉप्ट किया गया था, लागू किया गया था, तो उसमें 22 भाग तीन सौ पचानवे आर्टिकल और 8 अनुसूचियां थी, यानी कि शेड्यूल्स थे। चलिए, और अगर आपसे पूछे सबसे पुराना संविधान किस देश का है, तो सबसे पुराना यानी कि ओल्डेस्ट जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो यूएसए का है, ये भी आपको याद रखना है। संविधान की संकल्पना का उद्भव सबसे पहले कहाँ हुआ? तो ये हुआ दोस्तों यूएसए में, जैसे कि मैंने अभी आपको लास्ट क्वेश्चन में बता दिया था। यूएसए का संविधान सबसे पुराना संविधान है, जो कि कब बना था दोस्तों? 21 जून 1788 में। तो ये डेट भी, ईयर भी आप याद रख सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का मूल संविधान कहाँ संरक्षित है, अभी कहाँ पर है? तो ये दोस्तों जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, जो ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन की जो कॉपी है वो संसद भवन में सुरक्षित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और ये ये भी पूछा जाता है कि वो जिस बॉक्स में रखे हैं उसमें कौन से गैस भरी हुई है, तो उसमें हीलियम के बॉक्स में दोस्तों हमारे देश का संविधान रखा गया है। प्रारूप समिति ने भारतीय संविधान को किस भाषा में लिखा था? Very important. देखिए जब हमारे देश का संविधान लिखा गया था तो वो केवल अंग्रेजी में लिखा गया था। ठीक है, तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसे ईस्ट इंडिया कंपनी की वाणिज्यिक गतिविधियां अंत में समाप्त हो गई? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों चार्टर एक्ट 1833 में। ठीक है ना, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्तीय मंत्री थे? तो प्रथम वित्तीय मंत्री थे आर के शनमुखम चेट्टी, यानी कि A is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस अधिनियम को जवाहरलाल नेहरू ने दासता का नया बंधन कहा था? तो ये दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को कहा था, यानी कि डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाने वाला है। नेक्स्ट है, भारतीय अधिराज्य के पहले गवर्नर जनरल कौन थे?
दोस्तों who are the first governor general of dominion of India? तो लॉर्ड माउंटबेटन दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन को प्रस्तुत करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारतीय परिषद अधिनियम 1909, यानी कि C is the right answer. Next है, सरकार का एक आत्मक रूप वह है जिसमें सभी शक्तियां हाथों में केंद्रित है। किसके हाथों में केंद्रित है ये आपको बताना है। तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथों में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, द्विसदन सदन यानी कि बाइकैमरल व्यवस्था निम्न में से किस सरकार की विशेषता है? तो bicameral system is a feature of which of the following form of government? तो फेडरल यानी कि संघीय सरकार की ये विशेषता होती है। पचासवां क्वेश्चन है, शक्तियों का विभाजन और स्वतंत्र न्यायपालिका किसकी दो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं? दोस्तों ये सरकार का सरकार का संघीय स्वरूप है, ठीक है, यानी कि फेडरल कैरेक्टर ऑफ गवर्नमेंट। चलिए इक्यावनवा है, संघीय प्रकार के शासन का गंभीर दोष क्या है? तो दोस्तों द थ्रेट ऑफ सेपरेशन, पृथक्करण का खतरा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। दोहरी नागरिकता निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है? तो दोहरी नागरिकता जो है दोस्तों वो फेडरल गवर्नमेंट की ही विशेषता है। बट अब आप सोच रहे होंगे कि अपने देश में तो सिंगल सिटीजनशिप है, तो फिर अपने देश में फेडरल गवर्नमेंट का क्या मतलब है? तो हमारे देश में दोस्तों कंप्लीट फेडरल गवर्नमेंट नहीं है, क्वासी फेडरल गवर्नमेंट है, ये भी क्वेश्चन बनता है, ठीक है ना। शासन की एकात्मक पद्धति का लाभ है, तो advantage of unitary system of government is strong state, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट है, संविधान में किस रूप में समग्र भारत का वर्णन किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अ यूनियन स्टेट, यानी कि A is the right answer. निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की एक विशेषता नहीं है? तो प्रेसिडेंटल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर बन जाएगा। चलिए जी अगला क्वेश्चन आता है, एकात्मक एवं संघात्मक सरकार के वर्गीकरण का आधार क्या है?
दोस्तों केंद्र व राज्यों के बीच संबंध यानी कि relationship between central and state, ये आधार है फेडरल गवर्नमेंट का। अब देखिए जो क्वेश्चन मैं आपसे बोल रहा था, भारत के संविधान है, तो भारत का संविधान है जो कि आप सभी से पूछा जा सकता है एग्जाम में, फेडरल है, क्वासी फेडरल है, यूनिटरी है या प्रेसिडेंटल है। देखिए क्वासी फेडरल मैंने अभी आपको बताया था, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन संसदीय सरकार की अतुलनीय विशेषता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कार्यपालिका और विधायिका का घनिष्ठ संबंध, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी राइट आंसर। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक समाजवाद का क्या उद्देश्य है? बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है bring about socialism through democratic means, यानी कि इसका हिंदी मतलब हो जाएगा लोकतांत्रिक साधनों द्वारा समाजवाद की स्थापना। ठीक है ना, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा क्या कहता है, हीटिंग पर अर्धचालक का प्रतिरोध है दोस्तों, तो क्या होगा, रिमेनिंग रिमेन रहेगा, डिक्रीज इंक्रीज क्या होगा, तो ये कम हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है। अब थोड़ा सा अलग क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। चिकित्सकों द्वारा संज्ञाहरण के रूप में उपयोग किया जाने वाला हंसाने वाली गैस क्या है दोस्तों? तो हंसाने वाली गैस आ, क्या है? बिल्कुल सही है, nitrous oxide is the right answer, यानी कि सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पानी में से कार्बन डाइऑक्साइड गुजार गुजर कर प्राप्त सोडा वाटर क्या है? बिल्कुल एसिडिक इन नेचर, यानी कि प्रकृति में अम्लीय, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट है, ट्रांजिस्टर बनाने के लिए अक्सर उपयोग किया जाने वाले दो तत्व कौन से हैं? तो ये दो तत्व है सिलिकॉन एंड जर्मेनियम, यानी कि B is the right answer. Next है, इनमें से क्या लुईस एसिड नहीं है? तो ये भी बिल्कुल सही किया होगा आप लोगों ने, सी राइट आंसर हो जाएगा। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो अभी वर्तमान में दोस्तों कितनी है, जल्दी बताइए। अभी वर्तमान में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है?
बिल्कुल आठ हो गई है, यानी कि तो right answer is option D हो जाएगा। गाइज नेक्स्ट है, निम्नलिखित भाग में से भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पार्ट फोर्थ ए में। ठीक है, चलिए थियोसोफिकल सोसाइटी यूएसए में खालिस्तान द्वारा स्थापित की गई थी दोस्तों। मैडम ब्लात्स्की इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि C is the right answer. Next है, इलेमनाइट खालिस्तान का एक अयस्क या खनिज है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टाइटेनियम का, यानी कि D is the right answer. दोस्तों नेक्स्ट है, अर्च बैक्टीरिया का समूह किस के उत्पादन में उपयोग किया जाता है? तो ये मीथेन के उत्पादन में उपयोग किया जाता है। दोस्तों जीवित जीवों में निहित सबसे प्रचुर मात्रा में खालिस्तान तत्व होता है। तो बिल्कुल सही आपने यहाँ पे आंसर लगाया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे अधिक मात्रा में दोस्तों ऑक्सीजन होती है, ठीक है, जीवित जीवों में। ठीक है भाई, तो ये सत्तर क्वेश्चन इस पीडीएफ के हो चुके हैं। नेक्स्ट सत्तर देखते हैं नेक्स्ट पीडीएफ के, तो कंटिन्यू रखिएगा। चलिए, और प्लीज़ यार लाइक वाइक करते रहा करें, काफ़ी कम स्टूडेंट लाइक कर रहे हैं, तो लाइक कर दीजिए इस सेशन को। नेक्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के notifications आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care everyone.